हेलो डियर, आप सभी को स्वागत करता हूं Bio-science के एक बहुत ही शानदार वीडियो के ऊपर। ठीक है, आज का वीडियो है आप लोग के बीच में tissue के ऊपर। अब जो लोग का बिहार में एग्जाम होने वाला है पंद्रह तारीख से, फर्स्ट दिन Bio-science ही होता है। ठीक है, और यहाँ से क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा चांसेस होता है कि आपके या तो Connective Tissue पूछ ले या जो है Mascular Tissue पूछ ले। पिछले बार जो है पूछा था कि उत्तक होता क्या है, उत्तक के प्रकार लिखे और जो है पेशीय उत्तक का जो है वर्णन करें। ठीक है ना, हो सकता है इस बार पूछ ले Connective Tissue के बारे में, चूँकि दोनों जो है इम्पोर्टेंट है। एक है जो आपके पूरे शरीर के संरचना में भाग लेता है Connective Tissue, संयोजी ऊतक, मतलब इसीलिए उसे Connective Tissue नाम दिया गया है कि वह जुड़ जुड़ कर जो है आपके शरीर को विभिन्न अंगों को जो है एक रचना देता है। ठीक है, तो यही चीज़ें हैं। बाकी चलिए हम लोग देखते हैं। देख लीजिए, इस बार भी चांस है कि हो सकता है पूछ दे। चलिए देखिए, ऊतक क्या होता है। मानव शरीर में एक समान संरचना तथा एक समान कार्यों वाली कोशिकाओं के समूह को ऊतक tissue कहते हैं। मानव शरीर का निर्माण निम्न ऊतकों से मिलकर बनता है। देखिए, शरीर का निर्माण ऊतक ही करता है और ऊतक का निर्माण कौन करता है? कोशिका करता है। सभी बहुत सारे एक समान विभाजित हो होकर एक समान गुण और कार्य वाला कोशिका जो है मिलकर ऊतक बनाता है और ये ऊतक सब कनेक्ट हो होकर शरीर का रचना करता है। ठीक है, देख लीजिए, मानव शरीर में एक समान संरचना तथा एक समान कार्यों वाली कोशिकाओं के समूह को ऊतक कहते हैं। मानव शरीर का निर्माण निम्न ऊतकों से मिलकर बनता है। ठीक है, देखिए, मतलब ऊतक का मतलब क्या हुआ कि मानव शरीर में जो समान कार्य करने वाला जो कोशिका है और जो समान संरचना के मतलब एक जैसा जो कोशिका है और जो एक जैसे कार्य करता है, वो कोशिका आपस में मिलकर या वो कोशिका का समूह को ऊतक कहते हैं। ठीक है, मानव शरीर का निर्माण निम्न ऊतकों से मिलकर बना है, यानी ऊतक के प्रकार देख लीजिए। पहला है epithelial Tissue, दूसरा है Connective Tissue, तीसरा है Mascular Tissue और चौथा है नर्वस टिश्यू। ठीक है, यानी उपकला ऊतक, संयोजी ऊतक, पेशीय ऊतक और तंत्रिका ऊतक। ठीक है, देखिए एपिथेलियल ऊतक इतना ज़्यादा लेंदिन है ना, इतना ज़्यादा कठिन है कि ये क्वेश्चन जो है बहुत ज़्यादा मन आपका दुखी हो जाएगा इस epithelial Tissue को आपको करने में। तो एक क्वेश्चन पूछता भी उतना नहीं है, पूछेगा आपसे Connective Tissue या तो Mascular Tissue के बारे में। ठीक है, ये दोनों tissue जो है इंपॉर्टेंट है और दोनों tissue को जो है एक इंपॉर्टेंट इसलिए है कनेक्टिव क्योंकि ये शरीर के रचना में ही, संरचना में ही भाग लेता है, शरीर के अलग अलग अंगों को बनाता है। पेशीय ऊतक वो है जो आपके ऐच्छिक और अनैच्छिक और हृदय पर होता है। तो यही जो है आपके दोनों के बारे में आज हम लोग देखेंगे जो कि ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, चलिए अब यहाँ पे देखिए संयोजी ऊतक क्या होता है, इनके प्रकारों का वर्णन करें, ठीक है। What is connective tissue, explain its type. Okay, चलिए हम लोग इसको एक्सप्लेन कर लेते हैं। देखिए संयोजी ऊतक मीजोडर्म या मेसेनकाइमा से बनते हैं। सबसे पहला याद रखिए कि जो संयोजी ऊतक होते हैं वो क्या चीज़ से बनते हैं, स्टेप बाय स्टेप याद रखिएगा। मैं पहले ही बता चुका हूं कि जहां भी Bio-science में अगर आपको हार्ड लगे, जहां फुल स्टॉप हो, फुल स्टॉप ज़्यादा से ज़्यादा एक से दो लाइन का होता है, वहां से उसको जो है तोड़ दीजिए, अलग कर दीजिए। तो यहाँ तक क्या दिया है, संयोजी ऊतक जो है मीजोडर्म या मेसेनकाइमा से बनते हैं, समझ गए। और इसको यहाँ पर फुल स्टॉप कर दिया है, यानी एक इतना ही याद, पहले इतना कंप्लीट कीजिए कि संयोजी ऊतक मीजोडर्म और मेसेनकाइमा से बनते हैं, ये याद हो गया। फिर जो है अब यहाँ से शुरू कीजिए, ठीक है। ये निष्क्रिय होते हैं, ये ऊतक एक दूसरे से भिन्न होते हैं लेकिन आपस में संबंध रखते हैं, ठीक है ना। इनकी कोशिकाएं अलग अलग होने के कारण रिक्त स्थान बनाती है। इनमें अंतरकोशिकीय पदार्थ भरा होता है जिसे मैट्रिक्स कहते हैं। अभी तक क्या समझे कि ये जो आपका Connective Tissue होता है ये मीजोडर्म या मेसेनकाइमा से बनते हैं, समझ गए। ये निष्क्रिय ऊतक होते हैं, ये बात ध्यान में रखिए। यह जो है डीएक्टिव ऊतक होता है, जो Connective Tissue होता है, ठीक है। ये ऊतक एक दूसरे से भिन्न होते हैं, जो ऊतक आपस में जुड़ा हुआ है ना वह एक दूसरे से भिन्न होते हैं, ठीक है। भिन्न होने के कारण ही जो है इसमें जो आपस में संबंध तो रखते हैं लेकिन इनके कोशिकाएं जो है अलग अलग होने के कारण रिक्त बनाते हैं। मतलब ये अगर समान गुण के रहता, समान संबंध रखता तो तो सब एकदम आपस में जुड़ जुड़ के रखता, तो कोई रिक्तिका नहीं होता, कोई जो है बीच में गैप नहीं होता। लेकिन इसमें जो है समान नहीं होता है, अलग अलग कोशिका होता है, जिसके कारण कोशिका जो है रिक्त बनाता है, समझ गए। रिक्त कैसे बनाता है कि जिसको जिसके साथ संबंध रहता है वो उसके साथ रह जाता है और बाकी जहाँ जगह छूट जाता है रिक्त पड़ जाता है, ठीक है। तो यही चीज़ें हैं। और बाकी ये हो गया। इसमें इनमें जो होता है अंतरकोशिकीय पदार्थ जो है इंटरसेकुलर इंटरसेलुलर सबस्टांस भरा होता है जिसे मैट्रिक्स कहते हैं, ठीक है। तो यहाँ तक समझ गए। चलिए आगे देखिए, संयोजी ऊतक की कोशिकाएं में कई अवयव पाए जाते हैं जैसे फाइब्रोब्लास्ट, हिस्टियोसाइट्स, प्लाज्मा कोशिकाएं, मास्ट कोशिकाएं, वसीय कोशिकाएं, पिगमेंट कोशिकाएं, आधारीय पदार्थ यानी ग्राउंड सबस्टांस। देखिए ये जो है आपके संयोजी ऊतक में कई अवयव पाए जाते हैं जैसे फाइब्रोब्लास्ट, हिस्टियोसाइट, प्लाज्मा कोशिकाएं, मास्ट कोशिकाएं, वसीय कोशिकाएं, पिगमेंट कोशिकाएं, ठीक है, आधारीय कोशिका, आधारीय पदार्थ। तो ये सब जो है आपको याद रखना पड़ेगा। ये संयोजी ऊतक का बेसिक हुआ कि संयोजी ऊतक किससे बना है, संयोजी ऊतक में रिक्तिका होता। अगर आपसे ऑब्जेक्टिव पूछ देगा कि संयोजी ऊतक ट्रू फॉल्स में कि क्या संयोजी ऊतक में रिक्तिका पाया जाता है, तो हाँ सही बात है, रिक्तिका होता है। क्यों रिक्तिका होता है? क्योंकि इसमें का जो कोशिका होता है वो समान गुण का नहीं होता है, जिसके कारण जो है इसमें रिक्त बनता है, समझ गए ना।
अब समान गुण नहीं होगा तो आपस में संबंध रखेगा ही नहीं, और जब आपस में संबंध नहीं रखेगा तो बीच में तो गैप होगा ही होगा। तो यही चीज़ें जो है आपका हो जाता है। साथ ही समझिए कि इसमें जो है अंतरकोशिकीय पदार्थ जो है भरा होता है जिसे मैट्रिक्स कहते हैं। और ये बना किससे है, तो मीजोडर्म या मीजेनकाइमा से बनता है। यह निष्क्रिय होता है। ये ऊतक जो है एक दूसरे से भिन्न होते हैं, डिफरेंट होते हैं, लेकिन आपस में संबंध रखते हैं, आपस में संबंध रखते हैं, इसीलिए तो इसे Connective Tissue कहा गया है ना। संबंध रखते हैं लेकिन भिन्न होते हैं, और इन्हीं भिन्न के कारण ये अलग अलग होने के कारण रिक्त बनाते हैं, मतलब गैप बनाते हैं। ठीक है, समझ गए इसके बारे में। इसमें कौन कौन सा अवयव होता है, तो समझ लीजिए इसमें फाइब्रोब्लास्ट, हेरियोसाइट, हिस्टियोसाइट, प्लाज्मा कोशिकाएं, मास्ट कोशिकाएं, वसीय कोशिकाएं, पिगमेंट कोशिकाएं, आधारीय पदार्थ। ठीक है, चलिए मैं अंत में इसीलिए पढ़ा रहा हूँ क्योंकि जो लोग बिहार के हैं उनको नया रहे और उनको जो है रिवीजन करने का जो है दोबारा जो है काम ना पड़े। ठीक है, चलिए अब इस उत्तका का अलग अलग प्रकार है, मैं पहले ही बता देता हूँ, इसमें दस प्रकार है, इसीलिए Connective Tissue थोड़ा बड़ा होता है। ठीक है, चलिए देखते हैं। अब देखिए यहाँ पे है तंतुमय ऊतक है पहला। देखिए याद करना बहुत आसान है। तंतुमय ऊतक होता है जिसको फाइब्रियोब्लास्ट, फाइब्रियोसाइट्स या फाइब्रियस Tissue कहते हैं। ठीक है, देख लीजिए क्या होता है फाइब्रस Tissue. फाइब्रस Tissue के बारे में, तंतुमय ऊतक के बारे में देख लीजिए। ये ऊतक असंख्य होते हैं। ये ये ऊतक जो होता है असंख्य होता है, मतलब अनगिनत होता है। यह श्लेष्मक जंतु तंतुओं के सहयोग से शरीर का निर्माण करता है। यह जो होता है श्लेषजन, मतलब जो श्लेषजन होता है उसके तंतुओं के सहयोग से शरीर का निर्माण करते हैं। यह असंख्य होता है। ये तंतु कला मेम्ब्रेन तथा स्नायु लिगामेंट में पाए जाते हैं। आपको जितना भी हम टाइप्स बताएंगे ना, वो कहाँ पे वो ऊतक होता है, इस चीज़ को ध्यान में रखना है, ठीक है ना, और क्या चीज़ से बना है, ये दो इंपॉर्टेंट है। इस प्रकार से देखिए तंतुमय ऊतक कहाँ होता है, तो यह मेम्ब्रेन, तंतु कला तथा स्नायु में होता है, समझ गए, लिगामेंट्स में होता है, समझ गए चीज़ को। ये ऊतक कैप्सूलों, ये संधियों के कैप्सूल में भी रहता है। ये जो होता है यह ऊतक संधि जो होता है, ज्वाइंट जो होता है, उसके कैप्सूल जो होता है उसमें भी रहता है। ओके, चलिए नेक्स्ट यहाँ पे देखिए कि ये ऊतक भिन्न भिन्न शरीर के ऊतकों को जोड़कर अंगों के भागों को जोड़ते हैं तथा अंगों को लचीलापन एवं मजबूत प्रदान कर सुरक्षा करने में भी सक्षम है। अब देखिए जो फाइब्रस Tissue होता है यह क्या है, यह असंख्य होता है, ठीक है ना। आप लोग जानते हैं कि यह कैप्सूल में भी मौजूद होता है और यह स्नायु और लिगामेंट में भी मौजूद होता है, ठीक है ना। स्नायु और मेम्ब्रेन में भी, मतलब तंतु कला में भी उपस्थित होता है। यह जो है श्लेष्मन तंतुओं के सहयोग से शरीर का निर्माण करता है, ठीक है। तो इतना तो समझ गए। और यह भिन्न भिन्न ऊतकों को जोड़कर अंगों को, भागों को जोड़ता है, ठीक है, तथा अंगों के लचीलापन एवं मजबूती प्रदान और सुरक्षा प्रदान करने में भी सक्षम है। कौन? फाइबरस Tissue, तंतुमय ऊतक। समझ गए चीज़ को। चलिए दूसरा देखिए अवकाशी ऊतक है, एरोलर Tissue है, ठीक है। देख लीजिए, यह ऊतक पेशियों के बीच में त्वचा के निचले श्लेष्मक कला, रक्त नलिकाओं व तंत्रिकाओं के चारों ओर स्थित होता है, ठीक है। ये ऊतक कोमल, लचकदार तथा पारदर्शक होते हैं। अवकाशी ऊतक जो है भिन्न विभिन्न अंगों के ऊतकों को जोड़ने का कार्य करता है, ठीक है। जिस प्रकार से तंतुमय ऊतक जो है विभिन्न अंगों को जोड़कर लचीलापन प्रदान करता है, उसी प्रकार से जो अवकाशी एरोलर ऊतक होता है यह विभिन्न अंगों के ऊतकों को जोड़ने का कार्य करता है, ठीक है। साथ ही ये क्या करता है कि ये जो है तो ये जो आपका होता है अवकाशी ऊतक, यह ऊतक जो होता है कि पेशियों मसल्स के बीच में होता है, त्वचा के निचले स्तर पर होता है, श्लेष्मा कला म्यूकस मेम्ब्रेन में होता है, रक्त नलिका मतलब ब्लड वेसल्स में होता है, वह जो है तंत्रिकाओं नर्वस के चारों ओर स्थित होता है। तो एरोलर ऊतक समझ गए कहाँ कहाँ होता है, पेशी के चारों ओर, त्वचा के निचले सतह में, श्लेष्मा कला में होता है, ब्लड वेसल्स में होता है और नर्वस में तंत्रिकाओं के चारों ओर स्थित होता है। समझ गए। तो इतना याद रखिएगा कि एरोलर ऊतक त्वचा में भी होता है, श्लेष्मा कला में भी होता है, पेशिया में भी होता है, ब्लड वेसल्स में भी होता है और नर्वस के चारों ओर भी होता है। समझ गए। चलिए, यह जो है कोमल, लचकदार और पारदर्शक होता है। अवकाशी ऊतक विभिन्न अंगों के ऊतकों को जोड़ने का कार्य करता है। सबसे पहले जानिए ये ऊतक कोमल और लचकदार पारदर्शक होते हैं। फिर जानिए कि यह जो है शरीर के अन्य ऊतकों को जोड़ने का काम करता है। कौन? अवकाशी ऊतक मतलब एरोलर Tissue. ओके, चलिए <clears throat> next यहाँ पे देखिएगा, तीसरा है आपका वसामय या वसीय ऊतक एडिपोज Tissue, ठीक है। याद करना बहुत आसान है। एक है फाइब्रस Tissue मतलब तंतुमय ऊतक, एक है आपका अवकाशी एरोलर Tissue, ठीक है। और हम लोग अब तीसरा देख रहे हैं वसीय ऊतक या वसामय ऊतक, जिसको हम लोग एडिपोज Tissue कहते हैं, ठीक है। देखिए, वसामय ऊतकों की कोशिका में मुक्त रूप से वसा मौजूद होती है, ठीक है। ये ऊतक अर्धस्वत्वचीय सबक्यूटेनियस, मस्तिष्क की गुहा, नेत्र की पलकें, सीसन, लघु ए, मतलब डंडा में अधिकता में मौजूद होते हैं। मतलब जहाँ जहाँ आपके वसा का ज़रूरत होता है वहाँ वहाँ ये मौजूद होता है, क्योंकि ये जो है इसमें मुक्त रूप से वसा मौजूद होता है। वसामय ऊतक जो होता है ना, इसमें मुक्त रूप से वसा जो है मौजूद होता है और ये जो है सबक्यूटेनियस सतह पर होता है, त्वचा के, मस्तिष्क के कैविटी में, क्रेनियल कैविटी में होता है, ठीक है। उसके बाद नेत्र के पलक में होता है, उसके बाद पेनिस सीसन में होता है, ठीक है, और लघु में होता है और इस समय अधिकता में मौजूद होता है। तो याद कर लीजिए कि वसामय <clears throat> एपिडोज ऊतक कहाँ कहाँ होता है, तो एडिपोज ऊतक जो होता है अर्धस्वत्वचीय में होता है, मस्तिष्क के गुहा में, नेत्र के पलक में, सीसन में, लघु में, ये सब में जो है मौजूद होता है। ओके, चलिए चौथा यहाँ पे देखिएगा श्लेष्मक ऊतक है, म्यूकस Tissue है, ठीक है। देख लीजिए, श्लेष्मक ऊतकों को भ्रूणीय ऊतक भी कहते हैं क्योंकि इनकी अधिकता शिशु की नाभि में अधिक होती है। अब देखिए जो म्यूकस Tissue है, जो श्लेष्मक ऊतक है, इसको भ्रूणीय ऊतक भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि ये ऊतक जो होता है यह शिशु के नाभि में अधिक होता है, यह शिशु के नाभि में अधिकता से होता है, इसीलिए श्लेष्मक ऊतक को भ्रूणीय ऊतक भी कहते हैं। समझ गए? पहले चीज़ याद रखिए कि श्लेष्मक ऊतक को भ्रूणीय ऊतक क्यों कहते हैं। ओके, चलिए, इनके आधारी द्रव इनके आधारी द्रव ग्राउंड सबस्टांस में श्लेष्मा भरपूर मात्रा में होता है। इसके जो ग्राउंड सबस्टांस जो आधारी द्रव है उसमें जो है भरपूर मात्रा में म्यूकस होता है, श्लेष्मा होता है, इसीलिए तो इसे म्यूकस Tissue कहा जाता है ना, ठीक है। यह वयस्कों के नेत्र कचाभ द्रव मतलब विटेरियस बॉडी फ्लूइड में भी पाया जाता है। मतलब यह जो एडल्ट होते हैं उसके नेत्र कचाभ में भी ये जो है पाया जाता है। समझ गए? तो आपको क्या याद रखना है, श्लेष्मा ऊतक जो है आ, बच्चे के नाभि में ज़्यादा होता है शिशु के, इसीलिए इसे भ्रूणीय ऊतक कहते हैं। और इसके जो ग्राउंड सबस्टांस होता है, आधारी जो द्रव है, उसमें श्लेष्मा भरा होता है भरपूर मात्रा में, और यह वयस्कों के नेत्र कचाप में भी जो है होता है। समझ गए? तो ये चीज़ को समझ गए श्लेष्मक ऊतक के बारे में। चलिए पांचवा यहाँ पे देखिए आप लोग, yellow elastic tissue. Yellow elastic tissue का मतलब क्या होता है? ये ऊतक इलास्टिन नामक प्रोटीन से बने होते हैं। ए एलो इलास्टिक मतलब लचीला पित्त ऊतक का मतलब होता है, ये इसका मतलब होता है कि ये ऊतक इलास्टिन नामक प्रोटीन से बने होते हैं, ठीक है। चलिए, इस तंतुओं में प्रत्यास्था इलास्टिसिटी या लचीलापन रहता है। इसके तंतु रेशे पीले व मोटे होते हैं, ठीक है। यह ऊतक कंठछेद, एपिग्लोटिस, समझ गए। उसके बाद बाह्यमा कान, इंटरनल ईयर्स, ठीक है। उसके बाद <clears throat> देखिए रक्तवाहिनियों, श्वास नलिकाओं और फेफड़ों तथा स्वर यंत्रों में पाए जाते हैं। <clears throat> देखिए ये वाला जो ऊतक होता है ना, लचीला पित्त ऊतक, एलो इलास्टिक ऊतक, ये जो है इलास्टिक प्रोटीन से बना होता है। इस तंतुओं में जो है प्रत्यास्था इलास्टिसिटी तथा लचीलापन रहता है। इसके तंतु रेशे और पीले और मोटे होते हैं। ओके, ये ऊतक जो है कंठछंद, एपिग्लोटिस जो होता है ना, एपिग्लोटिस जहाँ पे भोजन और श्वास का नली जो जहाँ पे होता है, जहाँ पे जो है भोजन करने पर वो जो है भोजन की तरफ भेजता है आहार नाल में और पाचन तंत्र में, और एयर को, वायु को जो है भेजता है वायु में, मतलब अलग करता है भोजन को और क्या बोलते हैं उसको, श्वसन मार्ग को। तो वही जो है एपिग्लोटिस होता है। और बाह्य काना इंटरनल ईयर में भी पाया जाता है और रक्त वाहिनियों में भी होता है, श्वास नलिकाओं में भी होता है, फेफड़ों और स्वर यंत्रों में भी पाया जाता है लचीला पीत ऊतक। समझ गए? चलिए समझ गए ना। चलिए छठा देख लीजिए उपास्थिक ऊतक है। उपास्थि ऊतक का मतलब क्या होता है देख लीजिए, कार्टिलेज Tissue. यह उपास्थि ऊतक कोशिकाओं, कंडोब्लास्ट एवं प्रचुर मात्रा में आधारीय पदार्थ से के मिलने से बनते हैं। ये जो कोशिका है उपास्थि ऊतक ना, कार्टिलेज Tissue, ये उपास्थि ऊतक कहीं ना कहीं उपास्थि को बनाता होगा। तो ये जो है उपास्थि ऊतक जो है ऊतक जो है कोशिकाओं, ठीक है, कंडोब्लास्ट्स एवं प्रचुर मात्रा में आधारीय पदार्थों से मिलने से बनता है। समझ गए ना, कंडोब्लास्ट कोशिका और आधारीय पदार्थों के मिलने से बनता है। ओके, चलिए यहाँ देखिए, ये ऊतक श्वेत रंग के कठोर व लचीले हल्के पारदर्शक होते हैं। ये जो ऊतक होता है, जो आपका ए, क्या देख रहे हैं हम लोग यहाँ पे, कार्टिलेज Tissue जो होता है ना, उपास्थि ऊती ऊतक, ये जो है श्वेत रंग के कठोर और लचीले और हल्के पारदर्शक होते हैं। पारदर्शक के मतलब समझ रहे हैं ना, कि जो इस पार से उस पार दिख सके जिससे होकर, वही पारदर्शक होता है। मतलब जो ये कार्टिलेज होता है ये हल्का पारदर्शक होता है, समझ गए। ये श्वेत रंग के कठोर लचीले होता है। ओके, चलिए, ये वयस्कों की अस्थियों को जोड़े में होते हैं। ये कहाँ होता है, तो जो एडल्ट होते हैं उसके बोन के जो ज्वाइंट होता है, जो जोड़ होता है, उसमें होता है। ये अस्थियों को घर्षण से बचाते हैं। उपास्थि ऊतक तीन प्रकार के होते हैं। ये क्या करता है उपास्थि ऊतक कि वयस्कों के ज्वाइंट में होता है बोन के, और ये जो है घर्षण से बचाने का कार्य करता है उपास्थि ऊतक, समझ गए। और ये तीन प्रकार के होता है, समझ गए। चलिए देख लीजिए कौन कौन तीन प्रकार से है। एक है हाइलिन उपास्थि, एक है तंतुमय उपास्थि, एक है इलास्टिक उपास्थि, समझ गए। तीनों याद रखिएगा कि ये जो कार्टिलेज Tissue है तीन प्रकार का होता है, हाइलिन कार्टिलेज, हाइलिन कार्टि हाइलिन या कार्टिलेज, ट्रू कार्टिलेज, ठीक है, तंतुमय उपास्थि और इलास्टिक उपास्थि, ठीक है, तीनों याद रखिएगा। बाकी समझ गए किसके बारे में, कार्टिलेज टिश्यूज के बारे में, ठीक है। यह कोशिका और कंडोब्लास्ट और प्रचुर मात्रा में आधारीय पदार्थों मिलने से बनता है। यह श्वेत रंग के पदार्थ होता है जो पारदर्शक हल्का होता है। यह वयस्कों के अस्थियों के जोड़े में होता है। यह घर्षण से घर्षण को कम करता है। और यह तीन प्रकार का होता है, हाइलिन उपास्थि, तंतुमय उपास्थि और इलास्टिक उपास्थि। ओके, चलिए सातवां देखिएगा लसिकाभ ऊतक, लिम्फेटिक Tissue, ठीक है। देख लीजिए इन ऊतकों में रोगों से लड़ने की क्षमता वाले पदार्थ का निर्माण होता है। ऐसा ऊतक में लिम्फेटिक Tissue जो होता है, इसमें रोगों से लड़ने वाला जो क्षमता जो होता है, जो इम्यूनिटी होता है, वो पदार्थों का जो है क्या होता है, निर्माण होता है। ओके, ये ऊतक जो है लसिका पर्वों, लिम्फ नोड्स, प्लीहा, अपेंडिक्स, थाइमस ग्रंथि, छोटी और बड़ी आंत की श्लेष्मा झिल्ली, श्लेष्मा कला यानी झिल्ली व लसिका ग्रंथियों में समूहों एवं अधिक मात्रा में होते हैं। लसिका ऊतक कहाँ कहाँ होता है देख लिए कि यह जो है लसिका पर्व लिम्फ नोड में होता है, प्लीहा में होता है, अपेंडिक्स में होता है, थाइमस ग्रंथि में होता है, छोटी और बड़ी आंत की श्लेष्मा झिल्ली में होता है और लसिका ग्रंथियों में समूहों में एवं अधिक मात्रा में होता है। तो कहाँ कहाँ हो गया देख लिए, आंत में, थाइमस में, अपेंडिक्स में, प्लीहा में, लसिका में और लसिका ग्रंथियों में यह जो है समूहों और अधिक मात्रा में होता है। इसमें किसका निर्माण होता है, तो रोगों से लड़ने वाले पदार्थों का जो है क्या होता है, निर्माण होता है, ठीक है, समझ गए लसिका ऊतक को। चलिए आठवां यहाँ पे देखिएगा जालीदार ऊतक है, रेक्टिकुलर Tissue है। अब रेक्टिकुलर Tissue जालीदार ऊतक का क्या मतलब होता है कि ये ऊतक समस्त शरीर में फैला होता है और इन्हीं के द्वारा अंगों, ढांचे तथा उपकला तथा और ऊतकों के लिए आधारीय कला का निर्माण होता है, ठीक है ना। जालीदार जो ऊतक होता है तो ये ऊतक जो है समस्त शरीर में फैला होता है, ठीक है, जाल के तरह, और इन्हीं के द्वारा अंगों, ढांचे तथा उपकला और ऊतकों के लिए आधारीय कला का निर्माण होता है, ठीक है ना। देखिए जालीदार ऊतक जो होता है यह उपकला एपिथेलियल ऊतक के लिए बेस निर्माण करता है, ठीक है। ये जो है अंगों के ढांचे और फ्रेम को बनाता है जालीदार ऊतक, चूँकि यह शरीर में जाल जैसे फैले होते हैं, ठीक है। इस प्रकार के ऊतक अस्थि मज्जा, यकृत, प्लीहा एवं अन्य अंगों में पाए जाते हैं। ये जो आपका रेक्टिकुलर जो टिश्यूज है ये आपके कहाँ कहाँ होता है? अस्थि मज्जा में होता है, यकृत में, प्लीहा में और अन्य अंगों में पाए जाते हैं, जो शरीर के क्या करता है, ढांचे, फ्रेम और उपकला ऊतकों के लिए आधारीय कला का निर्माण करता है। समझ गए, जालीदार ऊतक को समझ गए। चलिए नौवा देखिए, सेकेंड लास्ट देखिएगा, अस्थिल ऊतक है, ऑसियोसर बोन Tissue है, ठीक है। नाम से स्पष्ट है, अस्थिल ऊतक। यह ऊतक सबसे कठोर मजबूत ऊतक जिसके संयोजन से अस्थियों का निर्माण होता है, समझ गए ना। अस्थिल ऊतक मतलब अस्थि के निर्माण करने वाला ऊतक। तो यह ऊतक जो है जब अस्थि के निर्माण करेगा तो कहीं ना कहीं कठोर होगा और मजबूत भी ऊतक होगा, जिसके मिलने से, संयोजन होने से अस्थियों का निर्माण होता है, ठीक है। क्योंकि हम जानते हैं शरीर का हर एक पार्ट का निर्माण ऊतकों से ही मिलकर बनता है। इसकी अस्थि कोशिकाएं, इसकी जो अस्थि का मतलब जो हड्डी का कोशिका होता है, यह जो है कैल्शियम फॉस्फेट, कैल्शियम कार्बोनेट तथा खनिज लवणों से बनती है। यह जो है किससे किससे बनता है? कैल्शियम फॉस्फेट से, कैल्शियम कार्बोनेट से और खनिज लवणों से इसके कोशिका बनते हैं और यही जो है फिर वो अस्थि को बनाता है, ठीक है। चलिए <clears throat> ये तीन प्रकार के होते हैं, देख लीजिए। एक होता है ऑस्टियोसाइट्स, एक होता है ऑस्टियोब्लाइट्स और एक होता है ऑस्टियोक्लास्ट। तो ये तीन याद रखिएगा, ये तीन प्रकार के होता है कोशिका। कौन कौन? एक होता है ऑस्टियोसाइट, ऑस्टियोब्लास्ट और ऑस्टियोक्लास्ट, ठीक है। ये आपका अस्थिल ऊतक हो गया, ओके। चलिए <clears throat> last वाला अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं रक्तोत्पादक ऊतक, हेमो हेमोपोएटिक Tissue. हेमोपोएटिक tissue क्या होता है? यह ऊतक जीवनदायक एवं द्रव संयोजी ऊतक फ्लूइड Connective Tissue होता है, जिसको तरल संयोजी ऊतक भी कहते हैं, ठीक है। यह ऊतक जीवनदायक मतलब जीवन देने वाला ऊतक होता है और यह द्रव संयोजी तरल संयोजी ऊतक होता है, ठीक है। यह ऊतक सारे शरीर की रक्त नलिकाओं में धारा प्रवाह नियंत्रण गतिशील रहता है, ठीक है। ये ऊतक क्या करता है कि सारे शरीर के रक्त नलिकाओं में धारा प्रवाह नियंत्रण गतिशील रहता है, ठीक है ना। ये रक्त को शरीर के रक्त जो है शरीर की कोशिकाओं में, ठीक है ना, ऑक्सीजन पहुंचाता है और व्यर्थ पदार्थों को, गैसों को शरीर से बाहर निकालता है, ठीक है।
तो ये जो आपका रक्त उत्पादक ऊतक होता है ये जीवनदायक होता है और यह तरल संयोजी ऊतक होता है, जो ये ऊतक सारे शरीर के रक्त नलिकाओं में धारा प्रवाह को नियंत्रण गतिशील रखता है। समझ गए ना, तो ये चीज़ें समझ लीजिए। ओके, चलिए, रक्त शरीर की कोशिकाओं में ऑक्सीजन पहुंचाता है, जो है शरीर के कोशिकाओं में जो है रक्त को जो है पहुंचाता है और व्यर्थ पदार्थों को शरीर से बाहर निकालता है। यही आपका होता है हेमोप्टेटिक Tissue. समझ गए। चलिए, तो ये दस यहाँ पे Connective Tissue के बारे में देख लिए। ओके, एक बार रिपीट करेंगे, पहले हम लोग देख लेते हैं Mascular Tissue को, ठीक है। चलिए देखिए Mascular Tissue क्या होता है, एक्सप्लेन it type, ये तो बहुत आसान है, बहुत ईजी है। चलिए देखते हैं। पेशीय ऊतकों को मांसपेशीय भी कहते हैं, जो कि संकुचन तंतुओं से मिलकर बनता है, ठीक है। देखिए पेशीय ऊतक को हम लोग मसल्स मांसपेशी भी कहते हैं, जो कि संकुचन डिस्टोल तंतुओं से मिलकर बनता है। समझ गए ना, यह संकुचन तंतुओं से मिलकर बनता है। ओके, इन ऊतकों में चालकता, कंडक्टिविटी, लचीलापन, इलास्टिसिटी व उत्तेजनशीलता, इरिटेबिलिटी का गुण होता है। सबसे पहले याद रखिए कि जो पेशी ऊतक होता है उसमें क्या गुण होता है, तो चालकता का गुण होता है, लचीलापन का गुण होता है और उत्तेजनशीलता का गुण होता है, ठीक है। चलिए, इन ऊतकों को तंत्रिकाओं नर्व का जाल फैला होता है। यह तीन प्रकार के ऊतकों से मिलकर बनता है। ये जो आपका मसल मस्कुलर जो Tissue होता है, जहाँ भी ये Mascular Tissue होता है वहाँ पे जो है तंत्रिकाओं का जाल फैला होता है, मतलब उसमें जो है छोटा छोटा बहुत सारा नर्व होता है, यानी जाल की तरह फैला होता है, ठीक है। और ये जो है तीन प्रकार के ऊतकों से मिलकर बनता है, ठीक है। चलिए हम लोग देखते हैं कि कौन कौन से ऊतक जो है होते हैं। ये निम्नलिखित है, पहला है ऐच्छिक, दूसरा अनैच्छिक और तीसरा कार्डियक मतलब हृदय पेशी, ठीक है। चलिए देखते हैं पहला हम लोग ऐच्छिक पेशी, वॉलेंटियर मसल्स। ऐच्छिक मतलब जो आपको इच्छा से कंट्रोल हो, ठीक है। ऐच्छिक पेशी अस्थियों से जुड़ी होती है, इसको रेखित पेशी भी कहते हैं। देखिए ऐच्छिक पेशी जो होता है आपके जो अस्थि होता है, बोन होता है, उससे कनेक्ट होता है, तभी जो है हम जाके शरीर के कोई भी अंग को जहाँ भी हमारा बोन होता है उसको अपने अपने से कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है ना। तो यही जो है आपका ऐच्छिक पेशी होता है जो बोन से जुड़ा होता है, और ये रेखित पेशी भी कहते हैं, समझ गए। चलिए, ये पेशियाँ अनेक तंतुओं के समूह से मिलकर बनती है। ये जो फाइबर होता है ना, ये जो पेशी होता है अनेक समूहों से मिलकर बनता है, ठीक है, जो आपस में संयोजी ऊतकों Connective Tissue द्वारा जुड़ी होती है। ये पेशी अनेक तंतुओं फाइबर से मिलकर बनता है, ठीक है, जो क्या होता है कि आपस में संयोजी ऊतकों द्वारा जुड़ी होती है, Connective Tissue द्वारा, ठीक है। बन ये पेशी, ये जो मसल्स होता है बनता किसके द्वारा है, बनता है आपका फाइबर के द्वारा, तंतु के द्वारा, लेकिन ये जो है आपस में जुड़ा होता है Connective Tissue के द्वारा, समझ गए। चलिए, ये तंतु आकृति में सिलिंडर बेलनाकार होते हैं, इनके सिरे पतले होते हैं, समझ गए। तो ये जो है आपका होता है ऐच्छिक। ऐच्छिक जो होता है इसके जो आ, आ, इसके जो फाइबर से मिलकर जो बना हुआ जो पे अस्थि है, पेशी है, ये जो होता है बेलनाकार होता है, समझ गए। और ये जो है संयोजी ऊतक के द्वारा कनेक्ट होते रहता है, ठीक है। इनके सिरे पतले होते हैं।
समझ गए ना। और ऐच्छिक पेशी के अस्थि जो होता है, ऐच्छिक पेशी का जो ऐच्छिक पेशी जो होता है यह अस्थियों से जुड़ा होता है, इसीलिए इसे रेखित पेशी भी कहते हैं। समझ गए। चलिए दूसरा यहाँ पे देखिए अनैच्छिक या आरेखित पेशी, इनवॉलेंटियर मसल्स, मतलब आपके जो इच्छा से कंट्रोल ना होता हो वैसा पेशी, ठीक है। देखिए इन पेशियों को चिकनी पेशी भी कहते हैं। इन पेशियों में लंबे तंतु होते हैं जिसकी कोशिका के मध्य में एक केंद्रक व कोशिका द्रव होता है, ठीक है। इन पेशियों में पट्टी या रेखा नहीं होता है, इसलिए इन पेशियों को आरेखित पेशी भी कहते हैं। आंतरिक अंगों से जुड़े होने के कारण इनको आतरंगी पेशी भी कहते हैं। <clears throat> सबसे पहला समझ लीजिए अनैच्छिक या आरेखित पेशी। तो आरेखित पेशी इसे क्यों कहते हैं? क्योंकि इसमें जो है कोई रेखीय जो पेशी होता है, इन पेशियों में आरेखित पेशी भी कहते हैं। क्यों कहते हैं? क्योंकि इन पेशियों में कोई पट्टी या रेखा नहीं होता। जिस प्रकार से ऊपर हम लोग देखे हैं कि ऊपर जो है हड्डी से जुड़ा हुआ है पेशी, इसलिए जो है क्या होता है कि उसमें जो है होता है रेखीय, इसलिए उसे जो है पट्टी या रेखा होता है, इसलिए उसे रेखित कहते हैं। लेकिन इसे आरेखित इसलिए कहते हैं क्योंकि इसमें कोई पट्टी या रेखा नहीं होता है पेशियों में, समझ गए ना, फाइबर में, समझ गए, ये समझ गए। इसे जो है ये जो tissue होता है, ये जो आपका ऊतक होता है, ये आपके अतरंग आंतरिक अंगों से जो है जुड़ा होने के कारण इसे अतरंगी पेशी भी कहते हैं। अब आंतरिक अंगों से जुड़ा है तभी तो जो है आपके ऊपर इसको कंट्रोल नहीं है, वो खुद अपना चलते रहता है। जब आपका नर्व आपका जो है तंत्रिका काम करता है, क्योंकि उसमें तंत्रिकाओं का जाल फैला होता है। अब जब ब्रेन का सिग्नल मिलता है तो ऑटोमेटिक वो काम करना शुरू कर देता है, और जब ब्रेन का सिग्नल मिलता है तो बंद कर देता है, या जब हमें शरीर की आवश्यकता होता है तो एक्टिव होता है, यानी हमारे ऊपर कंट्रोल नहीं होता है, समझ गए ना। तो ये समझ गए कि अनैच्छिक पेशी जो है चिकनी पेशी भी कहते हैं इन्हें। यह पेशी में लंबे तंतु होते हैं जिसकी कोशिका के मध्य में एक केंद्रक व एक कोशिका द्रव होता है, समझ गए ना। एक केंद्रक व कोशिका द्रव होता है किसके मध्य में? ये आरेखित पेशी के मध्य में, ठीक है ना, समझ गए। इसके कोशिका जो होगा उसके मध्य में, समझ गए चीज़ को। और ये कहाँ कहाँ होता है, क्या होता है, समझ गए। चलिए अब लास्ट यहाँ पे देखिए कार्डियक पेशी है, मतलब हृदय हार्दिक पेशी। हार्दिक पेशी का मतलब होता है कार्डियक, समझ गए। यह पेशी केवल हृदय में ही होता है, इसीलिए कार्डियक मसल कहा गया है, ठीक है। हृदय की पेशियों को अलग से कोशिकीय तंत्र सेल नेटवर्क होता है। इसकी कोशिकाएं तालमेल के साथ लय रिदम में कार्य करती है, जिसे संकुचन कंट्रैक्शन होता है। इन पेशियों में बिना विश्राम करे हमेशा स्वचालित स्पंदन संकु संकुचन ऑटोमेटिक रिदम कंट्रैक्शन की क्रिया होती रहती है। देखिए हार्दिक पेशी जो होता है, कार्डियक जो मसल होता है, यह जो मसल होता है, यह जो पेशी होता है केवल हृदय में ही पाया जाता है, इसीलिए इसे कार्डियक मसल कहते हैं, ठीक है। हृदय की पेशियों का अलग से जो है कोशिकीय तंत्र होता है, सेल नेटवर्क होता है। जैसे सभी अंगों के लिए जो है सब कोशिका सब है, उसी प्रकार से हृदय के पेशियों के लिए अलग से इसका एक सेल नेटवर्क है, समझ गए ना, एक जाल है सेल का। इसकी कोशिकाएं जो होता है किसका, एक कार्डियक हृदय का जो कोशिका होता है यह तालमेल के साथ एक लय में कार्य करते रहता है, ठीक है, जिससे संकुचन होता है, जिससे जो है हमारा हार्ट लगातार काम करते रहता है, है क्योंकि यह जो है आराम नहीं लेता है, एकदम तालमेल के साथ लय में काम करते रहता है, ठीक है। इन पेशियों में बिना विश्राम करे हमेशा स्वचालित स्पंद संकुचन की क्रिया होता रहता है। इसमें जो है बिना विश्राम के हमेशा जो है ऑटोमेटिक जो है रिदम में काम करते रहता है। तो यही जो है आपका हार्दिक पेशी होता है, ठीक है, समझ गए। चलिए तो हम यहाँ पे आपका Tissue करा दिए, Tissue में जो दो इम्पोर्टेंट था। अब बाकी एक बार जो है आपको मैं एक चीज़ बता देता हूँ कि यहाँ पे देख लीजिए कौन कौन सा Tissue है Connective Tissue में, ताकि एक बार और याद हो जाए, ठीक है। देख लीजिए, देखिए पहला है तंतुमय ऊतक फाइब्रस Tissue, दूसरा है आपका एरोलर Tissue अवकाशी ऊतक, तीसरा है एडिपोज ऊतक मतलब वसामय ऊतक, ठीक है, चौथा है श्लेष्मक ऊतक म्यूकस Tissue, ठीक है, पांचवा में है लचीलापन पीत ऊतक, ठीक है, एलो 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 इलास्टिक जो है आपका Tissue, उपास्थि कार्टिलेज Tissue जिसमें तीन था, समझ गए, हाइलिन और तंतुमय और इलास्टिक। सातवां है लसिकाभ ऊतक और सातवां है जालीदार ऊतक, ठीक है, और नौवां है अस्थिल ऊतक, ठीक है, और दसवां है रक्तोत्पाद ऊतक, समझ गए। तो ऊतक के बारे में अच्छे से समझ गए, बाकी उधर तीन तो याद ही है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद।